chathmahaparv का आज दूसरा दिन है। दूसरे दिन kharna होता है। दूसरे दिन व्रती सुबह से निर्जला व्रत रखकर शाम को मिट्टी के चूल्हे पर गुड़ और चावल की खीर बनाती है। खीर के साथ रोटी भी बनती है। रोटी और खीर को मौसमी फल जिसमें केला जरूर शामिल किया जाता है और मिठाई के साथ एक केले के पत्ते पर रखकर इस प्रसाद को छठ माता को चढ़ता है। इसके बाद व्रती खुद भी इस प्रसाद को ग्रहण करके परिवार के बाकी लोगों को भी प्रसाद बांटती है। इसे kharna इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दिन जब व्रती प्रसाद खा लेती है तो फिर छठ पूजन के बाद ही कुछ खा पाती है। तो पहले दिन nahaykha हुआ, दूसरे दिन kharna और आज मिट्टी के बर्तन पर गुड़ और चावल की यहाँ पर खीर बनाई जाएगी और इस प्रसाद को छठी मैया को चढ़ाया जाएगा, जिसके बाद व्रती इस प्रसाद को खाकर परिवार के और सदस्यों को भी देगी। और आज के बाद यहाँ पर ये व्रत छठी व्रती का लगातार होगा।